नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। शिवसेना क्या करेगी, ये सोच सोच के शिव सैनिकों के माथे पे पसीना आ रहा है, क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा है शिव सैनिकों को और शिवसेना के समर्थकों को कि अब अगला कौन सा सुसाइडल स्टेप उद्धव ठाकरे लेने वाले हैं। क्योंकि देवेंद्र फडणवीस ने उद्धव ठाकरे के खिलाफ जो बातचीत की है और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो सारी बातें जो दिल खोल के उन्होंने की है, उससे तो एक बात साफ हो गई कि उद्धव ठाकरे राजनीति में झूठ को एक रणनीति समझते हैं। वो इसलिए क्योंकि जो मूल बात शिवसेना कह रही है कि बीजेपी और शिवसेना के बीच ढाई साल ढाई साल का कोई करार हुआ था, उस पर देवेंद्र फडणवीस ने साफ-साफ कहा कि जितनी भी बीजेपी और शिवसेना की मीटिंग्स हुई हैं और जितने भी लीडर्स, चाहे वो अमित शाह हो, चाहे वो गडकरी साहब हो, चाहे कोई भी हो, किसी भी पॉइंट पे, किसी भी वक्त पे, किसी भी समय उद्धव ठाकरे या शिवसेना के साथ इस चीज की कोई कभी डील हुई ही नहीं। और अहंकार और पुत्र मोह में डूबे उद्धव ठाकरे, अब उन्हें ये लग रहा है कि ये तो अपने आप को प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह से नीचे समझते नहीं है। इतना अहंकार है, इतना दम है, अहम मैं मैं कल तक करने वाली पार्टी, उनको वहां का एक स्टेट लीडर झूठा बता दे रहा है। तो तिलमिलाहट इतनी जोर हुई कि शिवसेना ने भी ऐलान कर दिया, उद्धव ठाकरे खुद उसने ऐलान किया कि मुझे जो कोई झूठा कहेगा तो उसके साथ मैं कोई रिश्ता नहीं रखूंगा। रिश्ते तो पहले ही टूट चुके हैं, शिवसेना के साथ कोई रिश्ता रखना नहीं चाहता है, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो Congress हो, चाहे वो NCP हो। तो सवाल यह है कि अब आगे क्या होगा, इन बातों पे मैं आऊंगा, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस तरीके से बीजेपी ने एक फैसला कर लिया है कि चाहे वो कुछ भी हो जाए, सरकार बने ना बने उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन वो शिवसेना की ब्लैकमेलिंग के सामने अपने घुटने नहीं टेकेंगे। और वो इसलिए भी जरूरी था बीजेपी के लिए क्योंकि बीजेपी इस तरह का संदेश वो न सिर्फ शिवसेना को दे रही है, बल्कि इस पूरा जो Maharashtra के अंदर चल रहा है वो संदेश बाकी राज्यों में जहां-जहां इनके गठबंधन है, जैसे बिहार, नीतीश कुमार, उनको भी संदेश दिया जा रहा है कि बीजेपी अब इस तरह के कॉम्प्रोमाइजेस नहीं करेगी, खास करके मुख्यमंत्री के पद के ऊपर, क्योंकि बिहार में भी अगला बवाल मुख्यमंत्री के पद को लेकर के होने वाला है। तो एक सिग्नल दिया जा रहा है। लेकिन सबसे अहम बात क्या है इसमें? अहम बात यह है कि बीजेपी ने एक स्ट्रेटजी के तहत अपने किसी भी केंद्रीय नेता को इस मसले में बोलने नहीं दिया। उद्धव ठाकरे का सारा जवाब देवेंद्र फडणवीस दे रहे हैं। उद्धव ठाकरे की कैलकुलेशन ये थी कि आखिर लास्ट लास्ट तक बीजेपी सरकार बनाने के चक्कर में उनके ब्लैकमेलिंग पे आ जाएगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट यह है शिवसेना ये चाह रही थी कि उन्हें मलाईदार कमाऊ मंत्रालय चाहिए था, फिनेंस उन्हें चाहिए, उन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उन्हें पीडब्ल्यूडी चाहिए, जितने भी वो मंत्रालय हैं जिसपे वो पैसा कमा सकते हैं, जहां पे मलाईदार जिसको कहते हैं, वो मंत्रालय शिवसेना को चाहिए था। तो ये बार्गेनिंग चल रही थी कि चीफ मिनिस्टर के पद के ऊपर बार्गेनिंग करके ये बाद में को कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला कर लेंगे। लेकिन बीजेपी ने ये साफ कर दिया था कि चीफ मिनिस्टर की शेयरिंग की तो बात बहुत दूर है, गठबंधन की वो अगर सरकार बनाएंगे भी तो भी ये जो डिमांड्स जो वो कर रहे हैं जिन मंत्रालयों की, उस मंत्रालय को शिवसेना को नहीं दिया जाएगा और इसलिए ये मसला पूरा बिगड़ गया था। तो शिवसेना की ये स्ट्रेटजी थी कि आखिरकार लास्ट लास्ट तक ये लोग मान जाएंगे क्योंकि सरकार नहीं बन पाएगी। लेकिन ये सारा जो गेम है ब्लैकमेलिंग का शिवसेना का, उद्धव ठाकरे का, उसे पंक्चर कर दिया गया जब देवेंद्र फडणवीस ने जाकर इस्तीफा दे दिया और ये घोषणा कर दी कि वो सरकार नहीं बनाएंगे जब तक कि उनके पास बहुमत ना आ जाए। कहने का मतलब ये कि अब फैसला राज्यपाल के पास है कि अब आगे वो क्या मूव कर सकते हैं। दो तीन चीज़ें हो सकती हैं और हर चीज़ में शिवसेना की परेशानी जो है वो ज़्यादा बढ़ती चली जाएगी। चूंकि सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है तो हक सरकार बनाने का पहला बीजेपी के पास है। बीजेपी कह रही है कि वो सरकार नहीं बनाएगी क्योंकि उनके पास बहुमत नहीं है, वो अल्पमत की सरकार वो नहीं बनाना चाहते, ना ही वो खरीद बिक्री करना चाहते हैं फिलहाल। तो दूसरा नंबर जो आएगा कि जो सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी है वो शिवसेना है। तो शिवसेना को ये मौका दिया जा सकता है अगर राज्यपाल चाहे तो क्या आप आकर के सरकार बनाए। तो सरकार कैसे बनेगी? ये न्योता देने से पहले, उनको शपथ दिलाने से पहले दो तीन चीज किया जा सकता है। पहला, राज्यपाल ये कह सकते हैं कि आप हमें 145 लोगों की लिस्ट सामने ला करके दें। और दूसरा यह भी हो सकता है कि वो ये कह सकते हैं राज्यपाल महोदय कि आप 145 लोगों की परेड करवाएं, उन सभी 145 विधायकों को राज्यपाल के दफ्तर या उनके घर बुला करके लाए, वो समर्थन पत्र दें, तब जाकर के वो सेटिस्फाई हो सकते हैं कि इस जत्थे के पास बहुमत है और वो तब आमंत्रित कर सकते हैं शिवसेना को। शिवसेना बार बार इस बात को कह रही है कि वो उनके ऑप्शंस खुले हुए हैं। मैं इस पे आऊँगा कि शिवसेना के सामने अब क्या चारा है, लेकिन तीसरा एक ऑप्शन जो मुझे लग रहा है कि जो सबसे ज़्यादा होने वाला है वो ये कि राज्यपाल इस बात से सेटिस्फाई ना हो और वो ये कहे कि किसी भी पार्टी के पास सरकार बनाने के लिए बहुमत नहीं है, इसलिए वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए और अगले छः महीने के बाद वहाँ पे फिर से चुनाव हो। ये जैसे ही ये वर्ड कि फिर से चुनाव होंगे, ये Congress के नए नए चुन के आए हुए विधायकों, शिवसेना के विधायकों या NCP के विधायकों के कान में गूंजेगी ये बात। उसको कहते हैं कि जब जहाज डूबता है तो जो चूहे सबसे पहले भागते हैं, तो वहाँ इन तीनों पार्टियों में भगदड़ मचने वाली है। और यही स्ट्रेटजी बीजेपी की है कि वो वेट एंड वॉच करेगी और वो इत्मीनान होकर के केंद्र सरकार अभी केयर टेकिंग चीफ मिनिस्टर के रूप में देवेंद्र फडणवीस को बनाया गया है, राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाएगा, केंद्र से बैठ कर ये लोग सरकार भी चलाएंगे और उसके बाद वहाँ पे चुनाव होंगे। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या जिस तरह का वो दम्भ शिवसेना उद्धव ठाकरे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल वो कर रहे थे कि हम सरकार बना सकते हैं, हमारे ऑप्शंस खुले हुए हैं, तो इनके पास ऑप्शन क्या है? वहां तो चार ही पार्टियां हैं और इन चार पार्टियों में आप बीजेपी के साथ जाएंगे नहीं, क्योंकि आप उससे अलग होकर के एक नई रणनीति पे काम करेंगे। तो बचती है वहां पे Congress पार्टी। Congress पार्टी की स्थिति यह है कि Congress पार्टी ने साफ कर दिया है कि जब तक शिवसेना एनडीए का हिस्सा रहेगी, शिवसेना को कोई समर्थन नहीं दिया जाएगा। मतलब ये कि उससे पहले शिवसेना को अपने आप को एनडीए से अलग करना होगा और उनका जो एक मंत्री केंद्र में बैठा हुआ है अरविंद सावंत, उसको इस्तीफा देना होगा, उनसे अलग होना होगा। तो क्या शिवसेना ये काम करेगी? ये अजीब स्थिति है। शिवसेना के पागलपन की कोई लिमिट ही नहीं है। आप सुबह सवेरे प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह और बीजेपी को उसकी उसका क्रिटिसिज्म करते हैं और वहां आपने एक नुमाइंदे को मंत्री बना करके बिठा रखा है। राजनीति में कोई लोक लज्जा नाम की कोई चीज होती है या नहीं होती है? शिवसेना ने वो सारी हदें जो है उन्होंने पार कर दी है। अब एनडीए से उनको वापस जाना होगा, तब Congress पार्टी समर्थन करेगी। लेकिन Congress पार्टी की अलग समस्या है। Congress पार्टी के अंदर जो Maharashtra में विधायक हैं, जो नए चुन के आए हैं, उनमें से कुछ ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि भाई किसी तरीके से आप सरकार बनवा दें। उनका ध्येय ये है कि बीजेपी को अलग रखने के लिए, सत्ता से दूर रखने के लिए वो शिवसेना के साथ हाथ मिला ले। हालांकि वो कोई लॉजिक नहीं है। ये जो नए लोग जो चुन के आए हैं वो इस बात को इसलिए कह रहे हैं कि उनको सिर्फ इससे मतलब है कि अभी अभी वो चुनाव जीत करके आए हैं, बहुत सारे पैसे उनके खर्च हो गए हैं, फिर चुनाव जीतने का मौका मिले ना मिले, इसलिए वो चाहते हैं कि वे पाँच साल तक वो कम से कम उनकी विधायकी जो है वो पड़ी रहे। लेकिन जो केंद्र में जो Congress पार्टी में सोनिया गांधी के जो मुख्य सलाहकार हैं वो साफ-साफ कहते हैं कि Congress पार्टी कोई Maharashtra की तो पार्टी है नहीं, उनको तो पूरे देश में जवाब देना होगा। ऊपर से राम जन्मभूमि का फैसला आ गया सुप्रीम कोर्ट में और सवेरे सवेरे शिवसेना को कहना पड़ा कि भाई कि हमारा भी योगदान है, पहले मंदिर बनेगा फिर उसके बाद सरकार बनेगी। तो कहने का मतलब यह है कि जो एक तथाकथित कम्युनल पार्टी है उसके साथ हाथ मिलाना Congress पार्टी के लिए बाकी राज्यों में प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए Congress पार्टी शिवसेना के साथ नहीं जाएगी। तो फिर क्या होगा? फिर होगा वही जो शिवसेना इतने दिन से कर रही है, Congress पार्टी से पीछे से बातचीत हो रही है और बेशर्म की तरह ये लोग शरद पवार के दरवाजे पे भीख मांग रहे हैं कि मदद कर दो, मदद कर दो। लेकिन शिवसेना को मदद करना शरद पवार के लिए भी कोई आसान काम नहीं होगा। वो इसलिए नहीं होगा कि शरद पवार के दिमाग में एक बात आई थी कि क्या इस मौके को भजाया जा सकता है, क्या Congress पार्टी इस बात के लिए तैयार होगी, इस शिवसेना के साथ क्या करना है, इस बात को लेकर के शरद पवार दिल्ली आए। दिल्ली में उन्होंने सोनिया गांधी से मुलाकात की। सोनिया गांधी और शरद पवार के बीच में काफ़ी लंबी बातचीत हुई, जिसमें सोनिया गांधी ने साफ-साफ कह दिया कि इससे उनको पूरे देश में नुकसान उठाना पड़ जाएगा। लोग ये कहेंगे कि भाई हमारा जो Congress पार्टी के जो सेकुलर क्रेडेंशियल्स है उस पर जो है हमेशा के लिए एक दाग लग जाएगा, इसलिए इसको दूर रहना ज़रूरी है। तो शरद पवार ने यह कहा कि क्या अगर वो एनडीए छोड़ करके बाहर आ सकते हैं तब क्या उसको मदद की जा सकती है? तो सोनिया गांधी और उनके सलाहकारों का साफ-साफ मानना है कि आप उनके साथ मिलकर के सरकार बना सकते हैं, लेकिन Congress पार्टी उस सरकार में कोई हिस्सेदार नहीं बनेगी, बाहर से समर्थन के बारे में बाद में सोचा जा सकता है। तो कहने का मतलब है कि शरद पवार अपने हिसाब से वो उन्होंने गेम करने की कोशिश की, लेकिन सोनिया गांधी और Congress पार्टी की तरफ से वैसा कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आया।
अब होता है ये कि अजीबो गरीब विडंबना है कि तीन बार जो ये जो वैसे तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं संजय राउत, और जिस अहम और दम्भ से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं वो भी अपने आप में एक अनोखी बात है। और वो लगातार वो तीन बार शरद पवार, शरद पवार के पास वो जा चुके हैं मदद मांगने, और तीनों बार शरद पवार ने साफ-साफ दो टूक शब्दों में कहा कि ये पॉसिबल नहीं है। अब शिवसेना क्या करेगी? शिवसेना क्या NCP की सरकार बनवाएगी वहां? एक फार्मूला ये भी हो सकता है कि NCP की वहां पर सरकार बने जिसके साथ वो Congress पार्टी उसकी, उसके साथ जाए और शिवसेना उन्हें बाहर से समर्थन करे। ये सुसाइडल होगा। लेकिन सो कहते हैं कि जब विनाश काले विपरीत बुद्धि, आप बीजेपी से लड़ते लड़ते आप इतना आगे आप निकल गए हैं कि आपके पास इस तरह के उल जुलूल फैसले लेने के अलावा कोई दूसरा चारा बचा नहीं है। और यही वजह है कि शिव सैनिक, जो शिवसेना के जो कार्यकर्ता हैं ग्राउंड में और शिवसेना के जो समर्थक हैं, जो वोटर्स हैं, वो कंफ्यूज्ड हो गए हैं। ये पार्टी तो अब इस स्तर पर चली गई है कि ये तो अब राम मंदिर की इतनी बड़ी घोषणा हुई है, सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया है, ये सेलिब्रेट करने लायक भी नहीं बचे हैं। ये विडंबना है। बाला साहब ठाकरे अगर होते तो आज उनका सब कुछ बयान चल रहा होता। लोग एक बाला साहब के समर्थक भले ही Maharashtra में हो, लेकिन उनकी इज्जत पूरे देश भर में थी। लोग सुनना चाहते थे कि राम मंदिर पे क्या, आप देखिए वो एक बहुत बड़े लीडर हुआ करते थे। आज की स्थिति क्या है कि शिव सैनिकों को एक ऐसे लिलीपुट के सामने सर झुकाना पड़ रहा है जिसको ना राजनीति आती है, ना ही उसे समझ है, ना ही उन्हें कोई विजन है। बस पुत्र मोह के चक्कर में इन्होंने सारा का सारा जो वो आप ये कह सकते हैं कि जो शिव सैनिकों को जो आज हर्षोल्लास होना चाहिए था राम मंदिर के फैसले के बाद, उस पर भी उन्होंने ग्रहण लगा दिया है। तो कहने का मतलब यह है कि अभी जो स्थिति है राजनीति की Maharashtra में, उसमें बीजेपी एक विन विन पोजीशन में है। राम मंदिर बनने के बाद बीजेपी की स्थिति और भी सुदृढ़ हुई है। उसके जो वोट बैंक जो थे और जो इकॉनमी की वजह से, बिजनेस की वजह से जो कुछ डगमगा रहे थे, वो वापस इस बात के लिए सराह रहे हैं कि, कि कम से कम ये ऐतिहासिक फैसला और ऐतिहासिक काम मोदी साहब के रिजीम में हुआ है। तो बीजेपी ये चाह रही है कि किसी तरीके से टाल मटोल किया जाए, समय बाय किया जाए और वहां पर राष्ट्रपति शासन लगा करके ये देखने की कोशिश की जाए कि क्या वो जो कुछ नए नए जो चुनकर आए विधायक हैं शिवसेना के अंदर या Congress के अंदर या NCP के अंदर, क्या उनकी नीयत डगमगाती है? क्या वो इस्तीफा देने के लिए तैयार हैं या छोड़ने के लिए तैयार हैं? जिस तरह का कर्नाटका में जो मॉडल अपनाया गया, क्या वो लागू हो सकता है? और अगर नहीं लागू हो सकता है तो बीजेपी शायद अब इस मूड पे आ गई है कि वो अगले चार पाँच महीने के बाद Maharashtra में फिर से चुनाव करवाए और उन्हें भरोसा है कि जो गलतियां इस बार इन्होंने की जिसकी वजह से इनकी सीटें कम हुई, वो गलतियों को वो दूर कर पाए। तो आप देखते रहिए opinion post इंटरनेट TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक फ़ौरन पहुंचे। धन्यवाद।